भोजपुरी के बड़े बड़े गायक कहते हैं कि उनका गाना चलाने के लिए इसमें मसाला डालना पड़ता है, वरना ऑडियंस इसको सुनती ही नहीं है। और इसके चक्कर में वो गाने को इतना अश्लील बना देते हैं कि आप घर परिवार वालों के साथ इसको बैठकर सुन भी नहीं सकते और देख भी नहीं सकते। और तो और आप दो लोगों के सामने तो इस गाने को बजा ही नहीं सकते। लेकिन मसाला गानों का मतलब अश्लील नहीं होता। ऑडियंस को पसंद करने के लिए गाना में गंदे शब्द नहीं डालने की जरूरत पड़ती। इस बात को सिखा रहे हैं भोजपुरी के नए ट्रेंडिंग स्टार नीलकमल सिंह। नीलकमल अपने गानों से बड़े बड़े गायक खेसारी लाल यादव हो, चाहे राकेश मिश्रा हो, पवन सिंह हो, चाहे गुंजन सिंह हो, ऐसे सारे बड़े बड़े गायकों को ये सीखने के लिए मजबूर कर रहे हैं कि देखिए मसाला सॉन्ग कैसे बनाया जाता है, बिना कुछ गंदगी फैलाए एक अच्छा हिट गाना, एकदम तड़कता भड़कता मसालेदार गाना कैसे बनाया जाता है। और ऐसे ही एक शानदार मसाला एंटरटेनर गाने का उदाहरण है नीलकमल सिंह का नया गाना। दरअसल हुआ यह है कि नीलकमल सिंह एक पुराने हिट गाने भोजपुरी का एक लोकगीत नथुनिया पर गोली मारे इस गाने को उठाए हैं और नीलकमल इस लोकगीत को एकदम नए अंदाज में मॉडर्न सा मसाला एंटरटेनर सॉन्ग बना दिए हैं। गाने के हुक लाइन को उठाकर नीलकमल सिंह के जो राइटर हैं वो इसमें अपना अंदाज डालते हैं, साथ ही जो इसका म्यूजिक है वो अपने तरीके से बनाया जाता है, इसको नया टच दिया जाता है। गाना अभी दर्शकों के दिलों पर छाया हुआ है और गाना इतना शानदार है कि मात्र तीन घंटे के अंदर गाना मिलियन पार कर लिया है। आज की इस वीडियो में हम इस बिंदु पर बातचीत करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Janta Junction. नीलकमल सिंह के ज्यादातर गाने हिट इसलिए भी रहते हैं क्योंकि उनके गानों को ज्यादातर राइटर आशुतोष तिवारी लिखते हैं। आशुतोष तिवारी युवा राइटर है जो भोजपुरी ऑडियंस का मिजाज अच्छे से समझते हैं, उनको अच्छे से पता है कि वो दर्शकों के लिए क्या कुछ अच्छा लिख सकते हैं जिससे दर्शकों को मजा आ जाए और वो दर्शकों को अपने गानों से बांध सके। रितेश पांडे को मटिया में सोना बा जैसे एकदम शानदार रोमांटिक गाना देते हैं, अंकुश राजा को एक से एक हिट गाना देते हैं। मतलब आशुतोष तिवारी के लिरिक्स का जलवा हर तरफ छाया हुआ है। और जब लिरिक्स से हटकर हम गाने के वीडियो पर जाएं तो एक नाम जिसको शायद भोजपुरी के दर्शक उतना नहीं जानते हैं, जिसके बारे में उतनी बातें नहीं करते, और वो नाम है विभांशु तिवारी। पवन सिंह को हिंदी का गाना करे, टी सीरीज के लिए काम करे, बड़ा बड़ा गाना लेकर आए, उसमें अगर वीडियो काफी बड़े लेवल का होता है तो उस वीडियो के डायरेक्टर होते हैं विभांशु तिवारी। खेसारी कभी कुछ अलग सा वीडियो करते हैं तो उस गाने का वीडियो क्वालिटी बहुत शानदार है, तो उस गाने के डायरेक्टर होते हैं विभांशु तिवारी। क्योंकि विभांशु तिवारी का जो काम करने का तरीका है, उनके निर्देशन में बनाए गए वीडियो वो एकदम कमाल के होते हैं। दर्शक गाने का वीडियो देखकर उससे बंध जाते हैं, गाने को बार बार देखने पर मजबूर हो जाते हैं। और यही चीज नीलकमल सिंह के नए गाने नथुनिया पर गोली मारे में भी हो रहा है। इस गाने का बोल इतना शानदार है, गाने का वीडियो क्वालिटी काफी शानदार है, ऊपर से नीलकमल सिंह का स्टारडम, उनका अपना डांस करने का अलग सा अंदाज, गाना गाने का अपना तरीका और उनके साथ फीमेल सिंगर शिल्पी राज की आवाज जो कि अपने आप में सुपरस्टार हैं। भोजपुरी की फीमेल सिंगर्स में सबसे बड़ी नाम है शिल्पी राज, और उनकी आवाज जब नीलकमल सिंह के साथ आती है तो शिल्पी राज का इस गाने में होना मतलब कुल मिलाकर इस गाने को फुल पैक हिट गाना बना रहा है। बाकी आपको बता दें कि नीलकमल सिंह का ये गाना आज टी सीरीज हमार भोजपुरी कंपनी से आया है और नीलकमल सिंह के इस गाने को आए हुए मात्र तीन घंटे हुए थे और तीन घंटे के अंदर ये गाना मिलियन व्यूज पार कर लिया और पांच घंटे में इस गाने को तेरह लाख व्यूज मिले हैं। आप इसी बात से अंदाजा लगा लीजिए कि नीलकमल सिंह का ये गाना कितना शानदार, कितना कमाल का और कितना बेहतरीन गाना है। कल पवन सिंह का एक नया गाना आता है और पवन सिंह का गाना रिलीज हुए एक दिन हो चुका, एक दिन के अंदर पवन के गाने पर तेरह लाख व्यूज है, लेकिन नीलकमल सिंह के नथुनिया गाने पर तो पांच घंटे के अंदर तेरह लाख से ज्यादा व्यूज है, अट्ठाईस हजार लाइक्स है और दो हजार से ज्यादा कमेंट आ चुके हैं। अब ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, मतलब कहीं ना कहीं नीलकमल सिंह अपने गाने से पवन खेसारी को भी पीछे छोड़ रहे हैं, जबकि पवन सिंह को पावर स्टार कहा जाता है, लोग ग्लोबल स्टार कहते हैं, लेकिन पवन नीलकमल के गानों का व्यूज को अगर देखा जाए तो नीलकमल सिंह का कोई जवाब नहीं है। इससे ये साफ साबित हो रहा है कि वो दिन दूर नहीं जब नीलकमल सिंह अपने गानों से पवन खेसारी जैसे बड़े बड़े धुरंधर को पीछे छोड़कर बहुत आगे निकल जाएंगे। वो बिना किसी अश्लीलता का सहारा लिए, बिना किसी प्रमोशन के, बिना किसी इवेंट के, बिना लाइव आए अपने गायकी, अपने कला, अपने टैलेंट के दम पर नीलकमल सिंह सबको पछाड़ने वाले हैं, क्योंकि नीलकमल सिंह जैसा सोचते हैं वैसा कोई सोच नहीं पाता। नीलकमल सिंह के साथ काम करने वाले जो भी लोग हैं, उनकी पूरी टीम वो अलग ही टेस्ट के लोग हैं। ऐसे में ये लोग जब भी कुछ नया लेकर आते हैं, कुछ अलग लेकर आते हैं, तो वो सबसे हटकर होता है, जो कोई सोच ही नहीं सकता। भोजपुरी के बाकी कलाकार सिर्फ घिसी पिटी चीजों पर काम करते हैं, खिंची हुई लकीर पर रंगते हैं, एक दूसरे का कॉपी करते हैं, किसी का गाना चुराते हैं तो किसी का म्यूजिक चुराते हैं, लेकिन नीलकमल सिंह अपनी नई लकीर बनाते हैं जिस पर रेंगना तो दूर कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन नीलकमल सिंह एक ऐसे स्टार हैं जिनके ऊपर कभी किसी गाना चोरी का आरोप नहीं लगा, ना ही नीलकमल ने किसी का म्यूजिक चुराया, ना धुन चुराया। नीलकमल सिंह किसी गाने का धुन उठाते भी हैं तो वो गाने बॉलीवुड के होते हैं। उनके गानों में फिर फेर बदल करके नीलकमल सिंह उन गानों को अपने अंदाज में, अपने तरीके से वो गाना गाते हैं और वो गाने, सारे गाने सुपर डुपर हिट भी होते हैं। बाकी आपको नीलकमल सिंह का आज ही रिलीज हुआ नया गाना नथुनिया पर गोली मारे कैसा लगा, अपनी राय बताइएगा। वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।